अंद्रप्रदेश के कडपा जिले के मैदुकुर कस्बे में पिछले च्छे महिने से गाई की अनोकी आदर चर्चा की वज़ा बनी हुई है ये गाई हर रोज कुछ घंटों के लिए स्थानिय बजार में स्थित कपड़ों की एक दुकान में अराम करने आती है स्री साइम क्लोट शोरूम नाम के इस दुकान के मालिक भी इस गाई को अपने बिजनेस के लिए सुब मानने लगे हैं आपको बता दें दुकान के मालिक पी ओबिया का कहना है इस बार गर्मियों के मौसम में एक दिन अच्छानक यहां एक गाई दुकान में खुसा आई और पंके के नीचे बैठ गई इसके बाद वो दो तिन घंटे अराम करने के बाद यहां से खुद चली गई शुरू में तक गाई को इस तरह दुकान में खुसते देखकर हम हैरान रह गए हमने उससे भगाने की कोशिश के लेकिन उस पर कोई असर नहीं हुआ अराम करने के बाद गाई अपने आप चली अपको बता दें तब से हर रोज दुकान में अराम करने के लिए इस गाई का आना एक आदत बंगिया, दुकान के मालिक कहते हैं हमारी दुकान में आना भी इसकी आदत बनगे शुरू में तो हमें लगा कि इसे हमारे धंदे पर असर पढ़ेगा लेकिन असल में हमारा बिजनेस पहले से बहतर हो गया दिल्चस्प बात ही है कि इस गाये ने दुकान के अंदर कभी गंदगी नहीं फेलाए आपको बता दें ओबिया की पतनी हर रोज गाये के आगमन को दुकान के लिए शुप संकेत मानती है उन्होंने तो गाये की पूजा भी करनी शुरू कर दी थी SPN 9 News से नाजमिन की रिपोट